Hello friends, welcome to Java tutorial series. Dear friends, आज के इस लेक्चर के इनसाइट हम serialization और deserialization को एक रियल एग्जांपल के बेसिस पे समझेंगे। साथ ही साथ इस लेक्चर के इनसाइट हम सीरियलाइजेबल इंटरफेस के बारे में भी डिस्कस करेंगे। इस टॉपिक को हम एक रियल एग्जांपल के बेसिस पे समझेंगे। तो गाइस प्लीज इस लेक्चर को आप लास्ट मोमेंट तक वॉच करें क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं।
Serialization और deserialization की प्रोसेस को समझने के लिए मैंने यहाँ पर तीन क्लासेस बनाई हैं। Serialization की प्रोसेस के लिए सीरियलाइजेबल ई एक्स नेम की क्लास बनाई है। जब serialization का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद डीसीरियलाइज करने के लिए डीसीरियलाइजेबल ई एक्स नेम की जो क्लास बनाई इसका यूज़ करेंगे। और एक और क्लास बनाई है बुक नेम की। ये दोनों ही क्लासेज जो मैंने बनाई हैं इसके इनसाइड मेन मेथड हम बनाएंगे। और ये जो बुक नेम की क्लास हमने बनाई है इसको एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर ध्यान से देखें, ये एक ऐसी क्लास है जिसके इनसाइड हम उन वेरिएबल्स को रखेंगे जिनका रिकॉर्ड हमें इंसर्ट करवा के किसी फाइल के इनसाइड स्ट्रीम फॉर्म में राइट करवाना हो। ठीक है, तो जब आप serialization का प्रोसेस यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं तो ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको यहाँ पर सीरियलाइजेबल इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। जब आप सीरियलाइजेबल इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करेंगे तभी इस क्लास के लिए serialization का प्रोसेस अप्लाई हो पाएगा। ये बात आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर ये सीरियल वर्जन यूआईडी क्या है? सीरियल वर्जन यूआईडी का यूज़ हम सेंडर और रिसीवर को एक यूनिक आईडी प्रोवाइड करने के लिए यूज़ करते हैं जब आप सीरियलाइजेबल इंटरफेस का यूज़ करेंगे। जब serialization का प्रोसेस होगा तब हमें एक आईडी असाइन करना होती है जो कि लॉन्ग टाइप में होगी और इसे आपको फाइनल, स्टेटिक और प्राइवेट रखना पड़ेगा। ये बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ पर। तो इस वजह से मैंने यहाँ पर एक पूरा लाइन लिख दिया है, यानी कि एक आईडी असाइन कर दी है वन। और चूँकि ये पीछे एल आपको दिखाई दे रहा है, ये इस वजह से है क्योंकि इस वेरिएबल का जो टाइप है वो लॉन्ग है और यहाँ पर आईडी जो मैंने दिया है वो वन दिया है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, आपको इस तरीके से एक आईडी असाइन करना है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो जब आप डीसीरियलाइज करेंगे तो इस क्लास के लिए इनवैलिड क्लास एक्सेप्शन आएगा। ये बात आपको ध्यान रखना है। तो ऐसा नहीं हो, इसके लिए आप स्टार्टिंग से ही इसे सीरियल वर्जन यूआईडी असाइन कर दें। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर समझते हैं। मैंने बुक के लिए बी कोड और बी नेम से दो वेरिएबल लिए हैं। बी कोड का टाइप इंटीजर है और बी नेम का जो टाइप है वो स्ट्रिंग है। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर एक कंस्ट्रक्टर बनाना है जो कि पैरामीटराइज्ड होगा, तो मैं यहाँ पर बना लेता हूँ।
तो यहाँ पर मैं एक पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर बना लेता हूँ। ठीक है, बहुत आसान है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे serialization का प्रोसेस अप्लाई करना है। तो यहाँ पर मैं चलता हूँ सीरियलाइजेबल ई एक्स नेम की क्लास के इनसाइट, और यहाँ पर सबसे पहले मैं जो बुक नेम की क्लास है उसके इनसाइट बुक के कोड और नेम को असाइन करवा देता हूँ। इसके लिए मैं ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ यहाँ पर बुक नेम की क्लास का। बहुत आसान है। यहाँ पर मैंने जो कोड है वो दिया 101 और जो बुक का नेम है वो दिया मैंने Java. ठीक है, अब क्या करना है, ये जो क्लास का ऑब्जेक्ट आपने बनाया है इस क्लास के ऑब्जेक्ट को इसी क्लास के रेफरेंस में आपको असाइन कर देना है इस तरीके से। बहुत आसान है। अब ध्यान दें, अब आपको एक फाइल क्रिएट करवाना है और उस फाइल के इनसाइट ये जो ऑब्जेक्ट है 101 यानी कि बुक का कोड और Java यानी कि बुक का नेम, इसको स्ट्रीम के फॉर्म में आपको राइट करवाना है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर फाइल आउटपुट स्ट्रीम नेम की क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर फाइल आउटपुट स्ट्रीम नेम की क्लास का ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ और यहाँ पर मैं देता हूँ फाइल का नेम। तो मैं यहाँ पर फाइल का नेम दे देता हूँ A M dot T X T, यानी कि ए एम फाइल का नेम है और टी एक्स टी उसका एक्सटेंशन है। ठीक है, इस नेम से फाइल बनेगी जिसके इनसाइड डेटा स्ट्रीम फॉर्म में राइट होगा। अब मैं यहाँ पर जो फाइल आउटपुट स्ट्रीम नेम की क्लास का ऑब्जेक्ट है उसको इसी क्लास के रेफरेंस में रख देता हूँ इस तरीके से। बहुत आसान है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर जब मैं ऐसा करता हूँ तो file not found exception generate होता है। तो सबसे अच्छा तरीका ये है कि मैं यहाँ पर ट्राई कैच ब्लॉक यूज़ करूँ। तो मैं यहाँ पर ट्राई कैच ब्लॉक यूज़ कर लेता हूँ इस तरीके से। और इसके अलावा भी कोई अदर एक्सेप्शन आ सकती है, तो सबसे अच्छा तरीका ये है कि मैं यहाँ पर एक्सेप्शन क्लास का रेफरेंस रख दूँ, क्योंकि रन टाइम पर जितनी भी एक्सेप्शन आती हैं उन सारी क्लासेस का जो पेरेंट होता है वो एक्सेप्शन ही होता है, तो वो इसमें कैच हो जाएगी और हमारा कोड थोड़ा साफ दिखेगा और आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा। इस वजह से मैं एक्सेप्शन क्लास का यूज़ कर रहा हूँ। अब मैं यहाँ पर एक्सेप्शन को प्रिंट करवाने के लिए system dot out dot print L N statement use कर लेता हूँ यहाँ पर इस तरीके से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अब मैं यहाँ पर एक अदर ऑब्जेक्ट बनाऊँगा और वो ऑब्जेक्ट बनाऊँगा मैं ऑब्जेक्ट आउटपुट स्ट्रीम क्लास का।
और यहाँ पर मैं फाइल आउटपुट स्ट्रीम क्लास के ऑब्जेक्ट को पास कर दूंगा। इस तरीके से बहुत आसान है। और इसके बाद मैं इसी क्लास के रेफरेंस में इसे असाइन कर दूंगा इस तरीके से। अब क्या करना है, अब मुझे ऑब्जेक्ट आउटपुट स्ट्रीम नेम की क्लास के इनसाइड जो राइट ऑब्जेक्ट नेम का मेथड है उसे कॉल करना है इस तरीके से। और यहाँ पर ये जो बुक नेम की क्लास का ऑब्जेक्ट मैंने बनाया है इसके ऑब्जेक्ट को पास कर देना है, क्योंकि इसी क्लास के इनसाइड के डेटा को मुझे स्ट्रीम के फॉर्म में राइट करवाना है m dot T X T file के इनसाइड। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, जो स्ट्रीम है उसको क्लोज़ करना है, यानी कि स्ट्रीम को मुझे क्लोज़ करना है, यानी कि जो फाइल आउटपुट स्ट्रीम नेम की जो क्लास है उसे मुझे क्लोज़ करना है। इससे क्या होगा कि जो भी स्ट्रीम फॉर्म में डेटा राइट होगा m dot T X T file के इनसाइड वो सेव हो जाएगा। ठीक है, अब मुझे यहाँ पर एक मैसेज प्रिंट करवा देना है ताकि मुझे पता चल सके कि मेरा जो डेटा है वो स्ट्रीम फॉर्म में राइट हो चुका है। तो इसके लिए मैं फिर से यहाँ पर system dot out dot println statement use करूँगा। बहुत आसान है। और यहाँ पर मैं मैसेज दे देता हूँ टास्क कंप्लीटेड। चलिए, अब serialization का प्रोसेस तो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसे रन करके चेक करते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही मैं इस फाइल को रन करूँगा, देखिए मैसेज आ चुका है टास्क कंप्लीटेड। अब हमें देखना है कि m dot T X T file कहाँ बनी है और उसके इनसाइड डेटा राइट जो हुआ है क्या वो स्ट्रीम फॉर्म में डेटा हुआ है या नहीं। तो बहुत आसान है। इस प्रोजेक्ट का जो नेम है आपको यहाँ राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद यहाँ पर आपको पाथ दिखाई देता है, आपको इसे कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद ये जो आपको सर्च ऑप्शन दिखाई देता है यहाँ पर आपको डालना है, इंटर करना है। इंटर करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर m dot T X name से फाइल बन चुका है। आपको इसे नोटपैड में ओपन कर लेना है। मैं नोटपैड प्लस प्लस में ओपन कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो कोड दिखाई दे रहा है वो ठीक तरीके से समझ में नहीं आ रहा है, और ऐसा ही करने के लिए हमने इस कॉन्सेप्ट का यूज़ किया है serialization का, ताकि कोई भी इस फाइल को देखें तो उसको समझ में ना आए। ये स्ट्रीम फॉर्मेट है। अब हमें वापस इसको स्ट्रीम फॉर्मेट से स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है, यानी कि वापस उसी फॉर्मेट में देखना है जिस फॉर्मेट में हमने जो है यूज़र से इनपुट करवाया है या फिर हमने कोड के इनसाइड डाला है। तो किस तरीके से हम देख सकते हैं। तो उसके लिए हमें डी serialization प्रोसेस अप्लाई करना पड़ेगी। अब डी serialization प्रोसेस के लिए क्या करना है, यहाँ पर मैंने एक क्लास बनाया है डी सीरियलाइजेबल ई एक्स नेम से। इस क्लास के इनसाइड चलते हैं और यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर वापस से डीसीरियलाइज करने के लिए आपको ऑब्जेक्ट बनाना है और जो ऑब्जेक्ट आप बनाएंगे वो बनाएंगे ऑब्जेक्ट इनपुट स्ट्रीम नेम की क्लास का। बहुत आसान है, इस तरीके से आप इसका ऑब्जेक्ट बनाएं और इस ऑब्जेक्ट के इनसाइड फिर ऑब्जेक्ट रखें आप यहाँ पर फाइल इनपुट स्ट्रीम का, इस तरीके से। और यहाँ पर वही जो फाइल आपने बनाई है उसका नेम दें एम और उसका जो एक्सटेंशन है वो है डॉट टी एक्स टी। चूँकि फाइल हमारी इस फाइल के पैरेलल में है, इस क्लास फाइल के पैरेलल में है, इस वजह से हमने सीधे फाइल का नेम और उसका एक्सटेंशन दिया। दूसरी जगह होती तो पूरा पाथ आपको देना पड़ता। तो यहाँ पर भी एक्सेप्शन जनरेट होता है, तो सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप इसे ट्राई कैच ब्लॉक में डाल दें। तो मैं यहाँ पर ट्राई कैच ब्लॉक यूज़ कर लेता हूँ और इसको एक्सेप्शन के रेफरेंस में रख देता हूँ। बहुत आसान है। और इस एक्सेप्शन को प्रिंट करवाने के लिए यूज़ कर लेता हूँ system dot out dot println statement. बहुत आसान है, स्टेप बाय स्टेप इस लेक्चर को फॉलो करें, serialization और deserialization का प्रोसेस आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं और ये जो ऑब्जेक्ट आपने बनाया है आपको इसी के रेफरेंस में इसको असाइन करना है, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट इनपुट स्ट्रीम के रेफरेंस में आपने इसे असाइन कर लिया, ठीक है। अब इसके इनसाइड रीड ऑब्जेक्ट नेम का मेथड होता है, तो यहाँ पर आप इसके थ्रू जो रीड ऑब्जेक्ट नेम का मेथड है उसे कॉल करेंगे और फिर यहाँ पर आप टाइप कास्ट कर लेंगे। रिकॉर्ड बुक नेम की क्लास का है, तो आप यहाँ पर जो बुक नेम की क्लास है उसका नेम देंगे। अब इसके बाद आप इस ऑब्जेक्ट को इसी क्लास के रेफरेंस में असाइन कर देंगे इस तरीके से। अब क्या करना है आपको, अब आपको रिकॉर्ड को प्रिंट करवाना है। तो प्रिंट करवाने के लिए आप system dot out dot println statement use करेंगे इस तरीके से।
सबसे पहले मुझे बुक का कोड प्रिंट करवाना है, तो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर बुक कोड और फिर इसके बाद में इससे मैं कॉल करूँगा बी कोड को। इसी तरीके से मैं यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसी तरीके से मैं जो बुक का नेम है उसको भी मैं कॉल करूँगा इस तरीके से। और इसके बाद जो ऑब्जेक्ट इनपुट स्ट्रीम क्लास है उसको मैं यहाँ पर क्लोज़ कर दूँगा इस तरीके से। बहुत आसान है। और अब इसे रन करके चेक करके देखते हैं कि क्या हमारा डीसीरियलाइजेशन का प्रोसेस जो है वो पूरा कंप्लीट हुआ है या नहीं। तो राइट क्लिक करते हैं और रन करके चेक करते हैं। देखिए हमने रन किया और हमें आउटपुट मिल चुका है। जिस फॉर्मेट में हमने रिकॉर्ड को इंसर्ट करवाया था और फाइल के इनसाइड राइट हुआ था स्ट्रीम फॉर्मेट में, जो हमें समझ में नहीं आया था, इस फॉर्मेट में इंसर्ट करवाया था और इसी फॉर्मेट में हमने वापस इसको कंसोल पर डिस्प्ले करवा दिया है। तो डियर फ्रेंड्स, ये था सीरियलाइजेशन और डीसीरियलाइजेशन प्रोसेस का एग्जाम्पल। आई होप कि आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं ऐसे ही अच्छे लेक्चर्स के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।